नमस्कार हा शम्स्कृत भारत्याह पत्राचारद्वारा सम्स्कृतं इत्यस्मिन कारिक्रमे भवतां स्वागतं अस्मिन पाठेवयं चतुर्थकंडे प्रदत्त कथानां वाचनं कुर्महा कोविद इत्यस्मिन पाठ्य पुस्तकई पूर्व पाठेशु पंचाना महाकाव्याना मध्धे रगुवम्षस्य शिशुपाल वधस्य किरातार्जुनीयस्य चा कथा ज्ञाता कोविद पाठेशु कुमार संभव महा काभ्यस्य नैशधीय चरित महा काभ्यस्य चा कथां, कथया महा संग्रहरूपेण अत्रा कथा दीयते विस्तरेन कथां पठितु हम भवन्तह प्रयत्नम कुरवंतु अधुना कथां ज्ञास्या महा कुमार संभवं कुमार संभव महाकाव्यं कालिदासेन विरचितं अस्मिन महाकाव्य सप्तदश सर्गाह संति लोककंटकस्य तारकासुरस्य सम्हाराय शिवापार्वत्योह विवाहा कुमार जननं तारकासुरस्य वदह एते विशयाह अत्र उपवर्णिताह हिमालयह पर्वतानाम राजा सह उत्तर भागे भूम्याह मानदंडः इवा शोभते अनेकानी रत्नानी ओशधयाचा दत्रासंति महापर्वते अलंकार वस्तूनी संभवंति देवताह तैही वस्तुभिही एवा स्वशरीरम अलंकुर्वंति हिमालयस्य सरोवरेशु मनोहराणि पद्मानि भवंति सप्तर्षयह स्वयम आगत्य पूजायी तानि नयंति माननीय मेना देवी हिमालयस्य धर्मपत्नी मैनाकह पुत्रह जगनमाता पार्वती पुत्री पूर्व जन्मनी पार्वती सती देवी आसीत सा दक्षब्रम्हनह कुमारी दक्षः कदाचित यागम एकम अनुष्ठितवान तस्मिन समये सह सती देव्याह पतिम ईश्वरम निंदितवान निंदाम असह माना सती देवी हो माग्नव स्वशरीरम एवा समर्पितवती सा एव अपरजन्मनी हिमालयस्य पुत्री संजाता इमाम पुत्रीम प्राप्तवान हिमवान निष्चयेन भाग्यवान एवा, बाल्ये पार्वत्याह विद्याभ्यासह निमित्त मात्रम आसीत, पूर्वजन्मनी ज्ञातान विशयान स्वयम एवा सास्मृतवती, कालक्रमेन योवनम प्राप्तवती, तस्याह सौंदर्यम लोक अनुपम्च आसीत। पर्वतराजह शिवस्य सेवायेई पार्वतीम नियोजितवान। इंद्रादि देवताह तस्मात भीताह प्रपंचम रक्षितुम असमर्थाह चा आसन। देवताह एवा तारकस्य सेवकाह अभवन। देवाह दुखिताह सर्वे ब्रम्ह लोकम अगच्छन। तत्र भक्त्या ब्रम्ह देवस्य स्तुतिम अकुर्वन। ततह ब्रहस्पतिही देवाचार्यह देवतानाम दुरवस्थाम वर्ण इत्वा अहंकारी तारकह लोकान पीड़यती। तारकासुरं समहर्थुम सर्वे असमर्थाह तमहत्वा लोकम उद्धर्थुम भवन्तह एवसमर्थाह इती अवदत। ब्रम्ह देवह अहमेव पूर्वं वरम्दत्वा तारकासुरं अनुग्रहीतवान अतह मया तस्यवदह नकर्तव्यह शिवपार्वत्योह पुत्रह एवा तम्हंतुम् समर्थः अतह यूयं तपो मग्नस्य इश्वरस्य चित्तम् उमादेव्याह सौंदर्येन आक्रष्टुम् प्रयत्नम् कुरुत इती उक्तवान इश्वरस्य चित्तम् आक्रष्टुम् मन्मतह एवा समर्थः इती इंद्रह मन्मतं स्मृतवान। कथायाम द्रुष्ट्वा अवगच्चन्तु।